तुमने उन सबको स्वीकारा है, तुमने उन सबको केवल स्वीकारा नहीं, सराहा है। तब तो या अल्लाह, हर रोज एक नया जख्म, ये तो नहीं कर रहे थे। भरवा तो बैगन भी होता है और करेला भी होता है, तो वो खाकर आए थे और वो वही बोल रहे थे, लेकिन शोर में जो है ना बैगन और करेला जो है छुप गया। के वर्ड जो इन्होंने बोला है तो वो तो मटन के बारे में, उसको जब तक काटोगे नहीं, कटवाओगे नहीं, तो वो कटवाओगे नहीं जो है वो बोलना चाह रहे थे। भोजन पे चर्चा हो रही थी कि चंद्रयान के जो साइंटिस्ट हैं उनको किस तरह का भोजन मिलना चाहिए। कल तक तुम साले कहाँ थे जब स्टालिन जो है पूरे हिंदुओं के समूल नाश की बात कर रहा था, जब स्वामी प्रसाद मौर्य जो है रामचरितमानस के बारे में विश्वमन कर रहा था, जब चंद्रशेखर जो मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री, वो रामचरितमानस के बारे में उल्टी सीधी बातें कर रहा था, जब लालू प्रसाद यादव भूरा बाल साफ करो की बातें किया करता था। भारत माता की जय एक नेता बोल रहे थे और इस दानिश अली ने ऐसा बवाल वहां पे काटा कि ये पॉलिटिकल बात है, तुम कैसे बोल सकते। तो इस पे मुझे वही शौर्य का डायलॉग याद आता है, किसे बचा रहे हो तुम, मैं रमेश बिधूड़ियों की फौज खड़ी कर दूंगा। नॉन लेफ्ट वाले हैं जो हमारी विचारधारा के लोग हैं, ये जो मतलब लोट ही जाते हैं एकदम से, ऐसे साष्टांग करके घुस जाते हैं एकदम भीतर ससरते हुए, उसमें तेल वेल पूरा बॉडी में लगा घुस गए भीतर एकदम से। नहीं नहीं माफी ले लो हमारी, हमारी माफी रजिस्टर करो, हमारी माफी रजिस्टर करो। राइट विंग वाले जो हैं या नॉन लेफ्ट वाले हैं, इनमें भी अपना एक है वो कॉलर वॉलर में साले वो लगा के आ जाएंगे और खड़ा करके सूट पहन के घूमेंगे गर्मी में भी, और चार पांच इकट्ठा हो जाएंगे, एक ही बात पचहत्तर बार हर जगह पे जाके बोलेंगे। मैं तो यही कहता हूँ कि पूरी जांच होनी चाहिए कि बिधूड़ी जी ने क्या कहा, एक एक शब्द की जांच हो और उसके बाद दानिश अली को निलंबित करना चाहिए। राहुल गांधी जी आजकल मतलब मुझे लगता है कि माइक लगा के आदमी सो रहा है आजकल, माइक लगा के और कपार पे गोप्रो लगाए रहता है, और जहाँ वो डबल साइड टेप लेके ऐसे चिपकाता है निकल लेता है। कहीं खाली ट्रॉली लेके कूली नंबर वन बिल्ला नंबर सात सौ छप्पन बांध रहा है वहाँ पे, छियासी नहीं मिला इसलिए। अगर साहेब होते तो किसी की हिम्मत नहीं होती कि संसद भवन में किसी मुसलमान को ऐसा बोल दे। साहेब स्वयं क्या कर रहे थे, करवा रहे थे, एसिड से नहला नहला के मार दिया चंदा बाबू के बेटों को। तो पढ़ा लिखा मुसलमान भी देखिए कि किस तरह की बातें करता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल दबा लें ताकि आपको नित नए वीडियो जो है प्राप्त होते रहें। लाइक करें वीडियो को, शेयर करते रहें। आइए आरंभ करते हैं।
मोदी साहब श्रेय नहीं ले रहे हैं, श्रेय ले रहे हैं देश के वैज्ञानिक। ओए, ओए उग्रवादी, श्रेय ले रहे हैं sir.
Let us please sit down.
ए उग्रवादी, बोलने नहीं दूंगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूं।
Danish ji, please.
ए उग्रवादी, सर ये जो श्रेय अगर जाता है तो देश के प्रधानमंत्री को जाता है।
Danish Ali ji, Danish Ali ji, please sit down.
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये है।
Please take your seat.
इसलिए sir अभी मैं बताना चाहता हूं, Adhir Ranjan ji, Adhir Ranjan ji.
Bidhuri ji, Bidhuri ji, you address to chair.
क्या स्थिति है आपकी मानसिक?
मानसिक स्थिति रात में दिमाग की नस फटने को तैयार थी, रात भर सोया नहीं हूं।
दानिश भाई, दानिश भाई, रुकिए, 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 दानिश भाई सुनिए, ये, ये, ये भी, ये भी सच्चाई दिखाने दीजिए कि एक लोकसभा सांसद जो है वो नहीं ब-, बोले, लोकसभा सांसद हैं जो बोलते बोलते भावुक हो गए। दानिश भाई ये सच्चाई नहीं, नहीं देखने दीजिए आपके, ये, ये, ये मुझे पता है कि आप स्टंट के लिए नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये भी सच्चाई है कि कितना तकलीफ होती है उस, उस वक्त जब आपके साथ वो लफ्जों का प्रयोग होता है। दानिश भाई बो-, बोलिए बात, ये बात भी आनी चाहिए, अगर उनकी बात है तो आपकी बात भी आनी चाहिए। कितनी तकलीफ दानिश भाई आप? तकलीफ इस तरह कदर के दानिश भावुक हो गए हैं।
या अल्लाह, हर रोज़ एक नया जख्म। Ramesh bidhuri जी ने इस बार ये जख्म जो है कई लोगों को एक साथ दे दिया है। आ, उनके बयान जो है वो हमने चलाए हैं, थोड़ा बीप वीप हो गया है, लेकिन बीप में क्या-क्या था वो हमारे, आप कह सकते हैं अभिन्न मित्र मोहम्मद जुबैर जी ने लिखा है स्वयं ही, और उसकी उन्होंने व्याख्या भी की है कि जो बिधूड़ी ने नहीं बोला वो सारी बातें भी उन्होंने बताई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं और वीडियो तो आपने देख ही लिया। अब प्रश्न ये आता है कि जो बिधूड़ी जी ने किया है वो क्या स्वीकार्य है? ऐसा होना चाहिए लोकतंत्र में? नहीं, होना बिल्कुल नहीं चाहिए। होना तो ये भी नहीं चाहिए कि राज्यसभा के कोई सदस्य हैं वो स्त्रियों को हरामखोर बोल रहे हैं, कोई लोकसभा सांसद महोदया हैं वो फिंगर स्क्रीन पे दिखाती हैं ऐसे करके और हरामी भी बोलती हैं। तो होना तो बहुत कुछ नहीं चाहिए, लेकिन होता रहता है। और उसके बाद फिर मुख्यमंत्री के सुपुत्र कोई हैं जो स्वयं मंत्री भी हैं, वो पूरे सनातन के समूल नाश की बात करते हैं। होना तो वो भी नहीं चाहिए, लेकिन ये सब होता है। और उस पे यही दोगले लोग जो आज एक एक शब्द को पकड़ करके पूरा ज्ञान दे रहे हैं कि ये हो गया, फलाना हो गया, मुसलमानों को जीना मुहाल हो गया, बताइए जनप्रतिनिधि को ऐसे कह दिया गया। भाई तुम्हारे जनप्रतिनिधि उन लोगों के साथ होते हैं जो दंगे करते हैं, जो आतंकी गतिविधियों में शामिल होते हैं। तुम्हारे जनप्रतिनिधि तो भरी विधानसभा में हिंदुओं के प्याज फोड़ने की बातें करते हैं।
तो स्वीकारी तो वह भी नहीं होना चाहिए था। तुमने उन सबको स्वीकारा है, तुमने उन सबको केवल स्वीकारा नहीं, सराहा है। तब तुम या अल्लाह, हर रोज एक नया जख्म, ये तो नहीं कर रहे थे। तब तुम ट्वीटों की एक श्रृंखला तो नहीं बना रहे थे। ये सब केवल अभी कर रहे हो क्योंकि एक हिंदू सांसद ने, जो दलित, वंचित, शोषित, पीड़ित समाज से आता है, उसने Danish Ali नामक सांसद द्वारा उकसाए जाने के बाद, हम यह नहीं जानते हैं, और क्लिप काट देने वाले ऐसे ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग नामों से भी विख्यात हैं, इसी क्लिप काटने की प्रवृत्ति के कारण वो नाम मैं लूँगा नहीं, लेकिन बिधूड़ी जी ने वो नाम का अगला हिस्सा लिया था। तो वैसे भी लोग हैं, वो लोग फिर से वही क्लिप काट करके चला रहे हैं कि बिधूड़ी जी ने क्या कहा। उससे पहले, अब ऐसा तो है नहीं कि उनको पागल कुत्ते ने काट लिया था और संसद भवन में जाते ही एकदम पूरा कि ओए मुल्ले, ओए उग्रवादी, ओए फलाना, ओए ढिमका, इस तरह से बोले। नहीं, वो उकसा रहा था सामने से, और हम नहीं जानते हैं, हम वो ऐसे ही नहीं जानते हैं जैसे नुपुर शर्मा के मामले में आधा कटा हुआ क्लिप शेयर किया गया और उससे पहले जो उकसाने वाली बातें बोली गई थी वो किसी को नहीं पता थी, और पूरा बवाल होता है, उसके अच्छे हिंदुओं की हत्या हो जाती है। हमने तब भी क्रिटिसाइज नहीं किया कि ये जो अधकटा हुआ जो क्लिप जो शेयर कर रहे हो तो उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, उस पर किसी ने चर्चा नहीं की। अब इसी बात को आप देखिए, जो जुबैर अगर इसको फैक्ट चेक करता, अगर वो मुस्लिम होता वो सांसद, तब क्या होता? तब वो कहता कि भरवा तो बैगन भी होता है और करेला भी होता है, तो वो खाकर आए थे और वो वही बोल रहे थे, लेकिन शोर में जो है ना बैगन और करेला जो है छुप गया, केवल भरवा जो है वो बच गया। उसी तरह जो के वर्ड जो इन्होंने बोला है उसके बारे में, तो वो तो मटन के बारे में, उसको जब तक काटोगे नहीं, कटवाओगे नहीं, तो वो कटवाओगे नहीं जो है वो बोलना चाह रहे थे, तो उस कारण वो मटन के बारे में और भोजन पे चर्चा हो रही थी कि चंद्रयान के जो साइंटिस्ट हैं उनको किस तरह का भोजन मिलना चाहिए, तो उस पे हो रहा था। और आ, मुल्ला, अगर वो मुसलमान होते सांसद तो मुल्ला तो नहीं बोलते, वो जनेऊधारू या पंडित या पांडे या मिश्रा या झा इस तरह से कुछ बोलते, वो तो समान सूचक शब्द है। और मुल्ला का अर्थ भी जो डिक्शनरी आपके फ़ोन में भी होगी, आप टैप करके चेक कर लीजिए, मुल्ला कहते हैं मौलवी को, जो इस्लामिक मजहबी प्रचारक जो होता है, प्रीचर जो होता है, उसको कहते हैं। तो इसमें तो एक भी शब्द ऐसा नहीं है जो जुबैर और ऑल्ट न्यूज़ के फैक्ट चेकिंग के तरीकों को देखते हुए ऐसा माना जाए कि नहीं भाई ये तो मतलब गजब का कर दिया, अब तो ये देश जो है रहने लायक रहा नहीं, तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। अब प्रश्न आता है कि क्या हमें अपोज करना चाहिए, जैसे कि राइट विंग वाला जो है मतलब कूद गया तुरंत, नहीं नहीं यार गजब, माफ़ी मांगो, ये ये कैसे बोल दिया, वो कैसे बोल... नहीं भाई, कोई माफ़ी मांगने की आवश्यकता नहीं है, ना ही आप सारे हिंदुओं को या राइट विंग को रिप्रेजेंट करते हो। जो भी लोग इसमें एकदम पूरा सा कूद गए और अचानक से मतलब जोश टाइप आ गए कि नहीं नहीं हमें हर तरह का ऐसा जो भी कुछ भी बोलता है तो उसका अपोज करना, कुछ नहीं, चुप बैठिए। अगर आपके पास कुछ भी उनके समर्थन में कहने के लिए नहीं है या आप अपने शब्दों को उसी तरह से घुमा फिरा कर नहीं बोल सकते हैं जो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों को मोहम्मद साहिब जिंदाबाद और इस तरह से कुछ बोल करके उसको भटकाया जाता है कि भाई ये बोला गया, वो तो नेता थे, मोहम्मद सैद जिंदाबाद बोला जा रहा था, पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं बोला जा रहा, तो चुप रहिए। अगर आपको घुमाने नहीं आता है, अगर आप उनके समर्थन में इस बात का काउंटर लेकर नहीं आते हैं कि कल तक तुम साले कहाँ थे जब स्टालिन जो है पूरे हिंदुओं के समूल नाश की बात कर रहा था, जब स्वामी प्रसाद मौर्य जो है रामचरितमानस के बारे में विश्ववन कर रहा था, जब चंद्रशेखर जो मंत्री हैं शिक्षा मंत्री वो रामचरितमानस के बारे में उल्टी सीधी बातें कर रहा था, जब लालू प्रसाद यादव भूरा बाल साफ करो की बातें किया करता था और उसके मंत्री स्वयं बोले ये नहीं, ये तो मुहावरा है, उनके सांसद जो मनोज झा टाइप के लोग हैं। तो जब उन लोगों से आपने प्रश्न नहीं किया और उन लोगों ने कुछ नहीं बोला, तो आपको कौन सा ये सुलेमानी कीड़ा जो है आपके भीतर कुलबुला रहा है कि नहीं नहीं यार हमको बोलना ही है, हम सेकुलर कैसे दिखेंगे, हम समझदार कैसे लगेंगे कि यार हमने हमने जो है इसको अपोज नहीं किया, हमसे कोई पूछ दिया रहा चलते तो कि तुमने तो इस पर ट्वीट नहीं किया, तो फिर जो है ऑब्लिगेशन में आके मत कीजिए, चुपचाप बैठिए। गालिब, आदिल, कतील, ये सब की शायरी वायरी जो है वो लिखिए, दिनकर जी की कविताएं शेयर कीजिए। घर के बाहर जो है बारिश वारिश हुई है दिल्ली एनसीआर में बहुत अच्छी, वहाँ पे जा कर के फोटो लगाइए उसकी, क्या गजब की बारिश हो गई। हर व्यक्ति को हर बात पे बोलना नहीं चाहिए। बिधूड़ी ने क्या बोला कि भाई रहने दो यार, मत बोलो इसके ऊपर। जब मानस पे, हिंदुओं पे, हिंदू देवी देवताओं पे उनके चित्र देखिए किस तरह से लग, लगाए गए हैं, सुअर को जो है जनेऊ पहना करके दिखाया जाता रहा है, ब्राह्मणों के लिए किस तरह की शब्दावली का प्रयोग होता रहा है। हाल ही में एक राम, लक्ष्मण और सीता जी के लिए जिस तरह का एक पोस्टर जारी हुआ था सदर्न स्टेट में, वो जाकर के आप देख लो। उसके बाद बाकी उसके नेता जो है किस तरह से शिव जो है हिंदुत्व का हिस्सा नहीं है और ये फलाना ढिमका ये सब बात करते हैं, जेनोसाइड कॉल्स की बातें होती है, जेनोसाइड को डिनाई करने की बातें होती हैं, ये सारा हमने देखा है। तब जब आप चुप थे और वो लोग चुप थे जो आज उछल रहे हैं, तो फिर जो है उसमें एक समस्या है। और जैसा कि मैंने कहा कि आप प्रकृति की बातें कीजिए, कविता वविता शेयर कीजिए, अपना एक्सपीरियंस लिखिए कि जीवन में क्या चल रहा है, आपका गर्लफ्रेंड है, ब्रेकअप हो गया, चुंबन ले पाए कि नहीं अभी तक, उससे आगे आप बढ़ पाए कि नहीं, इस सब पे चर्चा कीजिए। इसका बहुत कुछ नहीं तो आप बहुत सारे लोग हैं आर्किटेक्चर का वो मतलब टी शर्ट उतर उतार के और वास्तुकला बताई कि कोने में जो है कौन सा पौधा रखने से क्या हो जाएगा, तो उस तरह का काम कीजिए भाई। वो वो काम बहुत लोग कर रहे हैं, उससे आपका अट्रैक्शन भी बढ़ेगा और आपने जो वेरिफिकेशन वाला हैंडल लेने में जो पैसे लगाए वो वापस भी आने की संभावना है। तो वो सब करो यार, ये कहाँ तुम ये पॉलिटिकल नुएंस डिबेट में जो है वो घुसते रहते हो। अब प्रश्न है कि क्या इससे कुछ और बुरा नहीं हुआ है जैसा कि ये लोग लिख रहे हैं? कोई लिख रहा है कि नहीं नहीं यार गजब, मतलब इससे बुरा क्या नई संसद में, मतलब पुरानी में होता चलता ही है, पुराने में ठीक था यार, नए में क्यों कर दिया बताओ यार। उस नए में कर दिया जहाँ आपने अपने राष्ट्रपति जी को नहीं बुलाया, उस नए में क्या जिसमें मोदी ने सेंगोल डाला है और वहाँ पे जो है आप चले गए, ये तो बुरा हो गया। नए में नहीं करना चाहिए, पुराने में तो हरामी, हरामखोर और इस तरह की बातें चलती रहती हैं। उस पर कैश फॉर वोट्स, नोटों के बंडल जो है टेबल पे, टेबल पे चढ़ करके, कौन था वो टिकट ब्लैकर है ना एक, वो टेबल पे चढ़ के भी नाच रहा था, उसको मुझे तो लगता है एक दो बार वो सस्पेंड भी हो चुका है। तो इस तरह के लोग जो लगातार नौटंकी कर रहे थे और संविधान फाड़ा नहीं गया था, कपड़ा भी फाड़ लिया, संविधान भी फाड़ दिया, तो ये सब हमने नहीं देखा, तो उससे क्या अधिक गरिमा गिर गई? और प्रोवोकेशन क्या था, इसकी तो जांच हो जाए पहले, आप उसका पक्ष नहीं देखोगे। फिर वही गांधी गोडसे वाला डिबेट कि नहीं गोडसे ने गांधी को मार दिया तो अब जो है नहीं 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 वो आतंकवादी हो गया, वो तो भारत का नागरिक ही नहीं। ये कौन सी बात हुई? इतने अपराधी हैं वो भारत के नागरिक नहीं है। हमें क्या उस डिबेट में जाने की आवश्यकता नहीं है कि भाई आखिर क्यों मारा? अपराधी है हम मानते हैं, लेकिन कोई लॉजिक तो होगा क्यों मारा, प्रोवोकेशन क्या था, क्यों क्या था। तो उसी तरह से यहाँ पे ये तो देखा जाए कि Danish Ali ने बोला क्या था ऐसा कि सामने एक मतलब जनप्रतिनिधि को और जो स्वयं दलित वंचित पीड़ित समाज से आते हैं उनको इस तरह के शब्दों का प्रयोग, और न केवल संसद में उन्होंने बोला, बाहर में भी तुम्हें मैं देखता हूँ। तो आप सोचिए कि क्या बोला होगा कि आदमी संसद भवन के भीतर इस तरह की भाषा प्रयोग करने पे विवश हो गया। आप सोचिए एक बार। और कौन लोग उठा रहे हैं इस पे आवाज? वो जो हिंदू लड़कियों के बाथरूम में कैमरा लगाया जाता है और उसकी अश्लील तस्वीरें बाहर शेयर की जाती हैं, उसको कहा जाता है ये तो प्रैंक था जी। आप सोचिए, दोनों को पैरेलली देखिए आप, फिर स्वयं तय कीजिए कि ये जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और कौन लोग इस पे आ, क्या बोल रहे हैं। और ये Danish Ali की हिस्ट्री आप देखिए, भारत माता की जय एक नेता बोल रहे थे और इस दानिश अली ने ऐसा बवाल वहां पे काटा कि ये पॉलिटिकल बात है, तुम कैसे बोल सकते हो। सोचिए, भारत माता की जय बोलना पॉलिटिकल बात हो जाती है। तो इस पे मुझे वही शौर्य का डायलॉग याद आता है, किसे बचा रहे हो तुम? मैं रमेश बिधूड़ियों की फौज खड़ी कर दूंगा, एक राठौर नहीं हजार राठौर में ला दूंगा। किसको बचा रहे हो मेजर? और अब एक उस शब्द पे भी चर्चा कर लेते हैं जो के वर्ड है। बोल ही देता हूं जो एग्जैक्टली उन्होंने बोला है, और मैं ये किसी को बोल नहीं रहा हूँ। कटुआ शब्द जो है, इसका प्रयोग मुस्लिम समुदाय के लोग अपने ही समुदाय के निचली जातियों के कुछ जातियां जो हैं, इनमें भी बहत्तर फिरके हैं ना, उसी में से कुछ जातियों को डिमीन करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। और तो और माननीय सांसद ओवैसी जी ने इसी शब्द का प्रयोग एक डिबेट में किया था 2019 में, आप स्वयं सुन लीजिए।
और इनका जो 23 परसेंट का जो हिंदुत्व का वोट है उसको कहो कि हमने कटुओं को फंसा दिया है, वही इनका मकसद है, यह इनका मकसद है।
मुझे लगता है अनपार्लियामेंट्री वर्ड है जो आपने इस्तेमाल किया है, लेकिन आप ही ने किया है, आप ही।
और ठीक है, एक शब्द बोल दिया, अब बोल दिया तो भाई तुम किसी को कोई पंडित बोल देगा और किसी को कोई कुछ बोल देगा, जाति सूचक नाम से तो इतना सवर्णों को गाली दिया जाता है, हिंदुओं को, सनातनियों को तरह तरह की बातें की जाती है। तब तो मतलब इस क्या केवल संसद भवन में ही इस तरह की बात का प्रयोग हुआ तभी उसका संज्ञान लिया जाएगा? वो भी एक हिंदू ने एक मुसलमान के लिए किया तभी, बाकी टाइम ऑल इज फाइन. संसद में कितने लोग बैठे हुए होते हैं और बाहर आइए आप देखिए हजारों लाखों की भीड़ में किस तरह से उकसाया जाता है, और वो सारे मैं वीडियो भी जो है आप लोगों को दिखाऊंगा। अब एक विषय आता है कि ये जो नॉन लेफ्ट वाले हैं, जो हमारी विचारधारा के लोग हैं, ये जो मतलब लोट ही जाते हैं एकदम से, ऐसे साष्टांग करके घुस जाते हैं एकदम भीतर ससरते हुए, उसमें तेल वेल पूरा बॉडी में लगा घुस गए भीतर एकदम से, नहीं नहीं माफी ले लो हमारी, हमारी माफी रजिस्टर करो, हमारी माफी रजिस्टर करो, इस तरह के लोग। कोई पूछा तुमसे कि माफी मांग लो? तुम्हारा बाप है बिधूड़ी जिसके बिहाफ पे तुम माफी मांग रहे हो, कौन है वो? और तुम लोग बोलते हो कि तुम विचारधारा की लड़ाई लड़ोगे, ये लड़ाई लड़ रहे हो तुम।
उनसे सीखो कुछ कि कैसे वो हर ऐसे विषय पे चुप रहते हैं। तुम्हें नहीं, हमें दिखना है। नहीं नहीं, मैंने वो याद कीजिए, आई डिनाउंस बिधूड़ी। इस तरह से आपको लगता है कि एक एलिट सर्कल में जो बैठ के इन इनमें भी है, ये राइट विंग वाले जो हैं या नॉन लेफ्ट वाले हैं, इनमें भी अपना एक है, वो कॉलर वॉलर में साले वो लगा के आ जाएंगे और खड़ा करके सूट पहन के घूमेंगे गर्मी में भी, और चार पांच इकट्ठा हो जाएंगे, एक ही बात पचहत्तर बार हर जगह पे जाके बोलेंगे। यही वो लोग हैं जिनको लगता है नहीं यार, मैं तो थोड़ा थोड़ा वामपंथियों में भी मेरी स्वीकार्यता है, मैं तो फलाने पोर्टल में लेख लिखता था, अब मुझे पूछ देंगे कि आपने बिधूड़ी पे क्या किया था। No, I denounced him, you can see my tweet. अब पूरा साले इनका ट्वीट भी ऐसा होता है, पढ़ोगे तो आपके मन में एक्सेंट चलने लगता है। इस तरह से ये अपोलोजेटिक होते हैं। क्यों भाई? या तो स्वयं को अलग कर लो हमारी विचारधारा से कि नहीं भाई, हमें तो एकदम एकदम हंकी डोरी हमारा चल रहा है लाइफ मस्त, हम अपना बीफ भी खा रहे हैं, हम उसको प्रमोट भी कर रहे हैं, हम हिंदू भी हो रहे हैं। तो भाई आपको नमस्कार है, आप हमारे विचारधारा की माँ बहन एक करना जो है बंद कीजिए, आप हमारे बिहाफ पे अपोलोजाइज मत कीजिए, चुप रहिए, कुछ नहीं कर सकते हैं चुप रहिए। और उन बच्चों को, उन लड़कों को जो सौ, दो सौ, हज़ार, दो हज़ार जिनके फॉलोअर्स हैं, उनको डिमोरलाइज मत कीजिए आप, क्योंकि अंततः वो लोग होते हैं जो भूमि पर, धरातल पे उनका ब्रंट जो है झेलते हैं। You have no bloody right to take this stand. तो मैं करना है अपना घर में करो, अपना वही वही कोटरी जो आता है ना, उसमें जो क्या बोलते हैं आला काटते और ये ये सब जो उधर सेवन कोर्स मील जो खाते हो तुम लोग, तो वहीं पे करो, वो, वो टेबल के चारों ओर बैठ के छह आदमी वही चर्चा कर लिया करो ये सब। नहीं यार वो बिधूड़ी वाला वो वो सही नहीं था। ट्विटर पे अपनी विष्ठा करना जो है बंद कीजिए। देखो तो यार, एकदम अभी ताज़ा तरीन एग्जाम्पल है स्टालिन का। कितने लोगों ने, क्या आरफा ने, साइमा ने, जुबैर ने, सबा नकवी ने, रवीश कुमार ने, अजीत अंजुम ने, जितने लोग हैं, कितने लोगों ने उस पे जो है बोला कि नहीं नहीं ये गलत किया। आप जाकर देखिए, एक ट्वीट नहीं किया है किसी ने। और भूले बिसरे अगर किसी ने एक ट्वीट किया भी होगा तो उसका शब्द आप पढ़ लीजिएगा, वो बताएगा, वो आपको समझाने लगा। मतलब हिंदुओं को मुसलमान सनातन समझाता है कि नहीं नहीं तो तुम समझे नहीं, उसके सनातन कहने का मतलब तो ये है, कमल हसन एक नया ज्ञान दे रहा है आजकल, वो बता रहा है कि नहीं उदयनिधि तो बालक है इसीलिए उसके पीछे सब चढ़ गए और पेरियार के साथ। अब बेटियार ने जो किया उसका हमें क्या यार, जो अपनी एडॉप्टेड बेटी के साथ जो है संभोग कर रहा है, मतलब पत्नी बना लिया बाद में, तो जो भी अब तो वो करेगा या करने के लिए ही बनाया होगा या पहले से कर रहा होगा, इसलिए जो भी है बहुत साला इन लोग वामपंथियों का इतना घुसा हुआ होता है ना सब कुछ, पता नहीं चलता कौन क्या। अब उसने सनातन के बारे में बताया तभी दुनिया को पता चला सनातन भी कुछ चीज़ है। आप बता रहे हो तमिलनाडु को, जहां ह्यूमन का फर्स्ट जीनोम सीक्वेंस जिस राज्य से आता है, और वहाँ के ब्राह्मण या बाकी हिंदू जो भी हैं, जो वैदिक काल से या संगम काल से जो भी है, उस पूरी परंपरा को आज तक लेकर के चलायमान रखे हो, तुम उनको ज्ञान दे रहे हो कि सनातन पेरियार ने उनको बताया कि क्या होता है। डूब मरो यार कहीं पे जाके। और आप उसी तरह से ये ये जो है ये सब हमें यही बताने लगते हैं कि बिधूड़ी जो है उसने जो बोला है उस पे दिन के 100 ट्वीट हो रहे हैं, रीट्वीट हो रहे हैं, और स्टालिन पे एक भी नहीं था। और आपको चुल मची नहीं यार, मतलब दुनिया में कहीं कुछ होगा, ब्लैक निग्गा ब्रो मारा गया तो भी हम ट्वीट कर देंगे कि नहीं फ्लॉयड की मृत्यु नहीं होनी चाहिए थी, not my president, BLM Black Lives Matter. कितने खलियर लोग हैं ये लोग, आप सोचिए एक बार कि दिन भर ये लगता है सर्च करते हैं कहाँ एट्रोसिटी क्या हो गया, और मैं लिख के एकदम से गजब का कि नहीं भाई मैंने लिखा था, मैंने जॉर्ज फ्लॉयड पे लिखा था, फिर मैंने जो है शंभूलाल रैगर की भी आलोचना की थी, फिर मैंने जो है लालू यादव की भी आलोचना की, मैंने स्टालिन की भी की, और अब तो मेरा बनता है कि मैं बिधूड़ी की भी आलोचना कर दूं, नहीं करूंगा। अबे नहीं करोगे, नोबडी गिव्स अ शिट, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। धरती साढ़े तेईस डिग्री पे कल भी झुकी हुई थी और तुम्हारे इस ट्वीट के भार के कारण उतनी ही झुकी हुई आज भी है। उसमें कोई जो है विशेष जो है तुम्हें लग रहा होगा कुछ पैदा कर दिया होगा तुमने, तो ऐसा नहीं होता है। और दूसरी चीज़ देखिए कि हमने, हमारा जो है कितने ट्वीट हमने किए स्टालिन पे ही, मैं स्वयं को ही बोल रहा हूं, फिर हमारी विचारधारक लोग पांच, कुल मिला के पांच, दस, रीट्वीट को मिला लेंगे बारह, बीस, इतने दिन हो गए उसने एक बार नहीं बोला, कई बार बोला, और बाकी लोगों ने भी रीइटरेट किया है उसके स्टेटमेंट को और समर्थन दिए हैं। कुल मिला करके आप 20 पे नहीं पहुंच पाएंगे। मेरा तो छोड़िए, हमारे जो IT cell के कद्दावर नेता लोग हैं जिनके सींग लगे हुए हैं, वो सब जो मतलब आते हैं तो भाट चारण जो पहले ने कीर्ति गायन किया करते थे, कालीन अपने आप बिछ जाया करता, ऐसे महान महान लोग जो भाजपा IT cell वाले हैं, जाके देखिए उन्होंने कितना ट्वीट किया है। सबको गिन लेंगे ना, 20 से ऊपर नहीं जाएगा पूरे प्रकरण में। आपको पता है जुबैर ने कितना ट्वीट किया है? मैंने पहले 21 घंटे में, उसका पहला ट्वीट से 21 घंटा तक, लगभग 10 बजे सुबह आज की मैं बात कर रहा हूँ, 103 ट्वीट या रिट्वीट था उसके। आप सोचिए, प्रति घंटा वो 5 ट्वीट या रिट्वीट कर रहा था। सोया नहीं वो, खून के आंसू रो रहा था। हर रोज एक नया जख्म। आरफा जी ने भी इस पे ट्वीट किया, हम आगे चर्चा करेंगे। सोया नहीं वो आदमी, डेडिकेशन देखिए कितना एकदम। तो ये, ये तो आप में है नहीं। और ये इतना ट्वीट जो हो रहा है, अगर संसद सत्र अभी चलता रहता, आप देख लेते कि बिधूड़ी जो है सस्पेंड हो चुका होता, संसद सत्र चलने नहीं दिया जाता आगे जितने भी दिन होते। और आज मैं अभी बोल रहा हूँ, आज शनिवार पाँच बज के पाँच मिनट हो रहा है जब मैं ये शूट कर रहा हूँ। या तो आज शाम तक 9-10 बजे तक, हालांकि ऑफ डे है, आपको भाजपा मुख्यालय से एकदम टॉप लीडरशिप से कुछ आ जाएगा इस पे, नहीं तो आप मंडे तक हो सकता है कि प्रधानमंत्री मोदी से ये लोग बयान दिलवा लेंगे। मैं मन से माफ़ नहीं कर पाऊंगा, इस टाइप का कुछ आ जाएगा, या फिर उनको जो है सस्पेंड कर दिया जाएगा बिधूड़ी जी को। ये होगा क्योंकि इनका इकोसिस्टम इस तरह से काम करता है। हमारा क्या है, नहीं जी ये तो गलत बोला यार, ऐसे कैसे डिफेंड कर लोगे, अबे चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, चमड़े का मुंह मिलाए साला बोलते जाना है बिना काम का। अब वामपंथियों की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। इसमें जो है मैं पहले वीडियो चलाऊंगा और उसके बाद आपको बताऊंगा। सबसे पहला है इमरान प्रतापगढ़ी, राज्यसभा सांसद है ये, और सुनिए ये क्या बोल रहा है।
न बुज़दिल की तरह तुम जिंदगी से हार कर मरना, अरे ईमान वालों जुल्म को ललकार कर मरना, अरे ईमान वालों जुल्म को ललकार कर मरना। कभी जब भेड़ियों का झुंड तुमको घेर ही ले तो, अगर मरना पड़े तो चार छह को मार कर मरना।
अब ये भेड़िया जो बोल रहा हूँ हमको भी पता है, आपको भी पता है। कौन सा ऐसा मुसलमान है जिसको पाँच छः भेड़िए घेर लेते हैं? भारत के किस क्षेत्र में भेड़िया है ये पता कीजिए। तो किसको बोल रहा था, तो किसको तुम बना रहे हो भाई? और ये राज्यसभा के सांसद हैं, ऐसे लोग संसद भवन में जाते हैं और आपके लिए पॉलिसीज को अपोज या सपोर्ट करते हैं। आप सोचिए कि पांच छह काफिरों को हिंदुओं को निपटा देना, आशय यही है भारत के संदर्भ में जहाँ पे जो बोला जा रहा है वो यही आशय है कि मारना तो बेचारा काफिर बोलना चाह रहा होगा, लेकिन उसको लगा होगा कि नहीं नहीं काफिर नहीं बोलेंगे। अगला वीडियो मम्मन खान का है, नूह का विधायक, मतलब उसी क्षेत्र से आता है जहाँ पे दंगे हुए और पांच हिंदू मारे गए और किस तरह से घेर के मारा, सुनिए।
ये मोनू मानेसर दिखाता है, कहीं अमित शाह के साथ फोटो खिंचवा रहा है, कहीं अरुण जेटली के साथ फोटो खिंचवा रहा है। क्या डराना चाहता है ये मेवातियों को कि मैं इतना बड़ा आदमी हूं? अब के मंत्री याद रखना, ये मेवात गए, इसकी प्यासी ना फोड़ी तो मेवात भी हमसे कौन कहेगा।
ये वीडियो जो है बजट सत्र में आया था हरियाणा के। आप सोचिए कि इसने कब से तैयारी कर रखी होगी और जो बात इसने बोली वो इंश्योर किया। और सेम बात एक पाकिस्तानी यूट्यूबर था वो भी बोल रहा था प्याज फोड़ देंगे। फिर फरीदाबाद का एक मुसलमान था वो भी यही बात बोल रहा था। इस तरह से पूरा माहौल बनाया गया। तो ये विधायक नहीं था, तब संसद और विधायिका को उसकी गरिमा जो है नहीं गिरती है। अभी ही बिधूड़ी मतलब उसने दो तीन विशेषण क्या बोल दिए और इस व्यक्ति ने सीधा थ्रेट दिया किसी की जान लेने का और बोला जो भी घुसेगा। तो आप सोचिए, थ्रेट दिया और एक्चुअल में वैसा हुआ। किसी को मुल्ला बोल दिया मान लीजिए, आतंकवादी उग्रवादी बोल दिया, और तुम यार ताहिर हुसैन के साथ बैठते हुए देखे जाते हो, तुम भारत माँ की जय बोलने वालों का मतलब विरोध करते हो, तो तुम उस कैटेगरी में तो वास्तव में आते हो एक तरह से। फिर तुम ये मतलब रोना गाना ये सब तो नहीं चलेगा ना। अब दानिश भाई का वीडियो एक तो स्टार्ट मैंने दिखा दिया, फिर से एक बार देख लीजिए।
उम्मीद है कि मेरे साथ न्याय होगा, आदरणीय स्पीकर साहब कार्रवाई करेंगे, नहीं तो मैं भरे मन से इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूं, क्योंकि ये एक सभ्य समाज में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता।
ये है महोदय। अब मतलब इसमें इतना भी कुवत या गुदा जो है नहीं है कि बोलेगा छोड़ दिया सांसदी मैंने, मैं इतना आहत हो गया। छोड़ दो ना भाई, छः ही महीने बचे हैं यार, कितना बढ़िया स्टंट हो जाता। छोड़ देता तो मैं तो फिर तो और कहता कि नहीं भाई कितना आहत हुआ, सांसदी को लात मार दी। नहीं मारोगे ना, क्या पता घर खाली करवा लें तुमसे ये मोदी सरकार, कोई ठीक नहीं है ना इन लोग का। तुरंत बोल देंगे नोटिस एक महीना हम खाली करो, तुम अब सांसद नहीं रहे। तो इसने <laughs> मतलब आप सोचिए इतना अधिक आहत हो गया ही। तुम किसी को भारत माता की जय इसी राष्ट्र में नहीं बोलने दे रहे हो, उससे लोग आहत नहीं होते। और तुम ताहिर हुसैन के साथ बैठे हुए हो जो दिल्ली दंगों का मास्टरमाइंड है, तब बड़ी अच्छी बात है कि नहीं नहीं सही है, तब जो है एकदम एक नंबर सब कुछ मस्त चल रहा है। और यहाँ पे जो है नहीं, अगर कुछ नहीं किया गया तो मैं सांसदी छोड़ने के विचार पर विचार करूंगा। गजब। अब अगला जो है जुबैर का क्लिप जो उसने डाला था, मैं जुबैर का खाली ये नंबर्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इतना इसने, और उसके बाद जो डेथ हुए थे वो भी याद कीजिए। तो जुबैर जो आज लिख रहा है इतना, उसको तो याद करना चाहिए कि तुमने जो एक कटा हुआ डाला था उसके बाद क्या-क्या हो गया था। तो तुम किस मुंह से ये जो चार शब्द, मतलब तुमने कटा हुआ क्लिप डाल के और कारण बनते हो कि लिंच मॉब्स जो हर जगह एक्टिवेट हो गए, सरतन से जुदा किनारे लगने लग, लगते हैं, वहां तक बहुत बढ़िया, उसके बाद छह लोग मर भी जाते हैं। और आज तुम्हें किसी को कटुआ या मुल्ला या उग्रवादी आतंकवादी ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया है तो उसके कारण तुम्हें जो स्थान विशेष में पीड़ा हो रही है। यह तो वही है कि विडंबना जो है वो कुएं में कूद कर आत्महत्या कर लेती है। और एक मोहतरमा है ये डॉक्टर आपसपा या जो भी नाम है मुझे याद नहीं है, ये याद कर रहे हैं अपने साहेब को। अब साहेब कौन है? साहेब है साहबुद्दीन, जो मुझे लगता है कुत्ते या सुअर की मौत मरा है। मतलब तड़प तड़प के अगर सुअर को आप इमेजिन करें कि उसे कोई बीमारी हो गई और वो कीचड़ में लोटा हुआ है, वो धीरे धीरे वेट उसका कम होता जाएगा, फिर नरकंकाल खाली बचेगा, आंखें धंस जाएंगी उसकी और वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। कोई जानवर, सुअर नहीं स्पेशली, मतलब किसी भी जानवर से, सुअर तो बड़े क्यूट होते हैं और ख़ास करके जो पिंक वाले होते हैं उसे तो लोग पालते भी हैं। तो ये इन साहेब को याद कर रहे हैं, साहबुद्दीन को, जिस व्यक्ति पे मतलब भारत के क्रूरतम हत्यारों में से एक, जिस पे मुझे लगता है पूरे भारत में रिकॉर्ड अगर होगा कि चार पांच, जैसे मुझे लगता है कि अतीक अहमद के ऊपर जो है सर्वाधिक केसेस थे, उसके बाद ये भी उसी लिस्ट में आता होगा। चौंसठ पैंसठ केस थे इसके ऊपर, और तब वो जो कोरोना काल में वो जो है वो एम्स में मर गया। उसको याद कर रहे हैं कि अगर साहेब होते तो किसी की हिम्मत नहीं होती कि संसद भवन में किसी मुसलमान को ऐसा बोल दे। मतलब साहेब ही चला रहे थे पूरा देश। और सही बात है, साहेब स्वयं क्या कर रहे थे, करवा रहे थे, एसिड से नहला नहला के मार दिया चंदा बाबू के बेटों को। ये सारा जो है किसी को याद नहीं। तो पढ़ा लिखा मुसलमान भी देखिए कि किस तरह की बातें करता है, वो भी किसके साथ खड़ा है उसको कोई मतलब नहीं। इसी पे इरफान पठान का भी ट्वीट आप देख लीजिए, इसी के साथ ये लिख रहे हैं कि प्रोवोकेशन को ये करते रहो तो फैशन बन जाता है, हैशटैग पार्लियामेंट। बिल्कुल इग्नोर करते रहो, फैशन तो बन ही गया ना। एयरपोर्ट की बॉम्बिंग फैशन बन चुकी है, सिटी बॉम्बिंग जो है फैशन बन चुकी है, अब आईसिस पूरा जो है क्या कर रहा है वो फैशन बन गया है, गजवाए हिंद और ये सब का अखबार में और इनके पेपरों में मैगजीन्स में छपता है वो फैशन बन गया है। थूकना जो है बिरयानी में, खाने में जो भी है वो फैशन बन गया है। कोरोना के टाइम में जो कर रहे थे, थूक रहे थे और विष्ठा कर रहे थे, मूत्र त्याग रहे थे तबलीगी जमात वाले, वो फैशन बन गया है। हिंदुओं को गाली देना फैशन बन गया है। हिंदू नेता या नेत्री कोई मरती है तो उसके नीचे हा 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 करना फैशन बन गया है। कृष्ण भगवान के ऊपर जो है चारित्रिक टिप्पणी करना वो फैशन बन गया है। तो तुम ये देखो इरफान पठान कि फैशन क्या क्या और किसने बनाया है। ऐसे मत घुमाओ कि मतलब हिंदुओं ने ही ये सब कर रखा है। नहीं भाई, तुम लोगों ने हिंदुओं की सहिष्णुता का एक के बाद एक बार फायदा उठाया और उसके बाद हम आज इस जगह पे पहुंचे हैं कि अब एक दो बार जो आदमी फ्रस्ट्रेट होके सामने वाला कोई, मैं तो यही कहता हूं कि पूरी जांच होनी चाहिए कि बिधूड़ी जी ने क्या कहा, एक एक शब्द की जांच हो और उसके बाद दानिश अली को निलंबित करना चाहिए, उसको निकालो कि उसने ऐसा क्या कहा कि बेचारा विवश होकर इस तरह की भाषा का प्रयोग करना पड़ा। सोचिए कि जब उन्होंने इस भाषा का प्रयोग किया तो दानिश अली ने क्या बोला होगा उनको। वो तो ऑडियो फीड उतनी अच्छी नहीं है, नहीं तो ऑडियो फीड अगर क्लीन हो सके तो पूछना चाहिए कि भाई तुमने क्या बोला उनके ऊपर, कौन सी टिप्पणी की जो उनको आपको इस तरह के शब्दों से सुशोभित करने का जो है आ, मतलब नकारात्मक कार्य एक तरह से करना पड़ गया।
संजय सिंह <laughs> इसका वीडियो देखिए।
देखिए, मैं तो पहले से कहता आ रहा हूं और हमारी पार्टी ये बात बार बार कहती है कि भारतीय जनता पार्टी लुच्चों, लफंगों और गुंडों की पार्टी है। तो गुंडागर्दी कर रहे हैं लोग। सदन के अंदर जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग Ramesh bidhuri के द्वारा किया गया, ये तो एक माफिया गुंडे की भाषा है।
अब संजय सिंह किसी दूसरी पार्टी के लोग को गुंडा बोल रहा है। जो आदमी संसद भवन के टेबल पे चढ़ के, और यही नहीं एक दो का तो कॉलर वॉलर भी पकड़ा है इसने संसद भवन के अंदर, कॉलर पकड़ा है और तरह तरह से निलंबित हुआ है, तो वहीं लॉन में जो है चादर वादर और यूएसबी फैन वैन लगा के अपना लेट करके कि महात्मा गांधी की शरण में। हाँ भाई, हम भी एक सांसद के बारे में जानते हो, टिकट उकट ब्लैक किया करता था एक टाइम में, मैं ऐसे अनरिलेटेड बता रहा हूँ। तो टिकट ब्लैक करने वाले डाकू, डकैत, लुटेरे, हत्यारे, ये लोग पहुंच जाते हैं संसद भवन में, तो बाकी लोग भी पहुंच रहे हैं। और भाजपा वालों को अब गुंडा और ये सब ठीक है, मुंह है बेचारे बोल रहे हैं। mahua moitra जी ने भी इस पे स्टेटमेंट दिया है। mahua moitra जी के स्टेटमेंट का वीडियो देखिए और उसके बाद उन्होंने जब हरामी बोला था वो भी वीडियो देखिए। इसके बाद मैं कोई विश्लेषण नहीं करूंगा महुआ जी का।
बिधूड़ी जी वहां खड़े होकर ये सब गंदी गालियां दे सकते हैं, religious, this is hate speech. आप एक चीज समझिए, ये अनपार्लियामेंट्री नहीं है। हमने उसको हरामी कहा था, वो अनपार्लियामेंट्री हो सकता है। कोई किसी को इडियट बोले, वो अन, चोर बोले, वो अनपार्लियामेंट्री हो सकता है। पर ये जो मुल्ला कहना, कटवा कहना, आप सब बीप कर रहे हैं कि नेशनल टीवी में आप कटवा दिखा नहीं सकते। वो लोकसभा में खड़े होकर आदमी बोल दिया और आप दिखा नहीं सकते।
A person who has to fulfill these. And if you consider this, and if you consider this, and if you consider this.
अब इसके बाद राहुल गांधी जी मिलने चले गए। राहुल गांधी जी आजकल, मतलब मुझे लगता है कि माइक लगा के आदमी सो रहा है आजकल, माइक लगा के और कपार पे गोप्रो लगाए रहता है, और जहाँ वो डबल साइड टेप लेके ऐसे चिपकाता है निकल लेता है। कहीं खाली ट्रॉली लेके कूली नंबर वन बिल्ला नंबर सात सौ छप्पन बांध रहा है वहाँ पे, छियासी नहीं मिला इसलिए। और पूरा मतलब अमिताभ बच्चन के जितने रोल थे वो सब निभा रहा है आजकल। बस एक ये हाथ पे अमिताभ बच्चन मेरा बाप चोर है वो जो लिखा था वो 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 तो मुझे नहीं लगता कि टैटू करवाना चाहिए वो, मतलब ठीक है वो सारा सीन वहाँ से उठा रहे, लेकिन ये मुझे लगता है कि गलत हो जाएगा। वैसे भी दिवंगत है राजीव गांधी, तो जो मृत आत्मा भले कितना भी घोटाला किया हो, मुझे नहीं लगता है कि ए, कितने भी कोई मूर्ख पुत्र हो जाए तो वो लिखवा लेगा मेरा बाप चोर है, वो तो कोई लिख देता है उस पर, तो उस कारण से हो सकता है। तो राहुल गांधी जी मिलने गए दानिश अली जी से, बताइए मोहब्बत की दुकान की फ्रेंचाइजी खुल रही है। स्टालिन से मिलने नहीं गया राहुल गांधी, स्टालिन ने भी बोला ना पूरे सनातनियों के नरसंहार की बात हुई, उससे मिलने के लिए नहीं गया राहुल गांधी। असली मोहब्बत की दुकान तो मुझे लगता है कि तब होती कि मिलते जुलते फोटो खिंचाते, ही ही हा हा ये सब होता, और अपना और भाई और भाई सब मस्त सब मस्त। आरफा जी जो हैं उनके वीडियो मैं चाहूँगा कि आप देख लेंगे। आरफा जी का वीडियो पहले सुनिए।
ईद का मतलब ही होता है खुशी, लिटरल ट्रांसलेशन होता है खुशी। महीने भर का व्रत रखने के बाद, फास्टिंग करने के बाद जब ईद का रोज़ आता है, सब खुश होते हैं, आपस में गले मिलते हैं, सेवैयाँ खाते हैं। हम एक लाउड सोसाइटी हैं और ये सिर्फ नमाज की बात नहीं है, तमाम तरह के रिलीजियस जो प्रोसेशंस हैं, तमाम तरह के जो धार्मिक जुलूस हैं, हम देखते हैं वो सड़कों पर निकलते हैं, चाहे वो जगराते हों, चाहे वो बाकी धर्मों के कार्यक्रम हों, चाहे अभी देखिए कुछ ही दिनों बाद कांवड़ों का जो है वो ज़ोर शोर से हम देखेंगे, न सिर्फ कि वो जुलूस निकालेंगे बल्कि तमाम तरह के हिंसा के कामों में भी लिप्त पाए जाते हैं।
तो मोहतरमा का मानना है कि ईद कितना मतलब आहा, हर रोज एक नया जख्म ईद हो गया, लेकिन कांवड़ यात्रा होगा उसमें हिंसा हो जाती है। और इनको पता है कि हिंसा होगी, <laughs> क्योंकि सबको पता है कि हिंसा करेगा कौन, पत्थर कौन फेंकेगा। कांवड़ यात्रा इतना प्रेडिक्टेबल चीज हो गई है कि उस पर पत्थरबाजी होनी ही होनी है, इसलिए आरफा जी को भी पता है। हर रोज एक नया जख्म। चलिए अब एक कार्टूनिस्ट है, स्वयं भी कार्टून ही है बेचारे, सतीश नाम का है कार्टूनिस्ट, उसने बनाया है, उसके मुंह में लगा दिया गन, ये बिधूड़ी जी के। स्टालिन के कहाँ पे गन लगाओगे सतीश आचार्य? बनाया कभी क्या? या तुम्हें पता है कि वही गन की नाली मोड़ के कहाँ डाल देगा वो? तो उस पर तो तुम जो है तुम्हारा वो मतलब तुम तुम्हारी जो पेंसिल और या जो भी लेके बनाते हो उसमें तुम्हारी फटती होगी, फुल टाइम फटती होगी अच्छे से, जहाँ जहाँ छिद्र है वो फटता होगा कि नहीं यार इस पे कैसे, इस पे कैसे, इस पे तो सेकुलर नहीं हो पाएगा, उसके मुंह में कैसे हम वो बंदूक लगा दें। तो वही है कि ये जो है मुझे लगता है सतीश आचार्य ने वो पेंसिल अपने स्थान विशेष में कहीं लगा के उसके बाद ये ड्रॉ किया होगा, क्योंकि ऐसी मतलब एक तरफा कार्टूनिस्ट या इस तरह के जो लोग होते हैं नॉर्मली हम एक्सपेक्ट करते हैं कि कम से कम वो जो है, जो ये मीडियम है व्यंग्य का या हास्य का और कार्टून का, ये मीडियम आप कह सकते हैं कि विचारधारा से कहीं ना कहीं परे जाता है। लेकिन नहीं, इसमें भी ये चंद्रयान जब लॉन्च होगा तब इनकी फटती है तो पानी खोजने भेज देता है, तो इनका दोगलापन लगातार हमें दिखता रहता है।
कुल मिलाकर ये और भी है, ये ट्वीट और वीडियो और भी है, लेकिन मैं अब अधिक इसमें घुसना नहीं चाहता। ओवैसी ने भी, मतलब आप सोचिए, ओवैसी तक ने इस पे बयान दे दिया है, जिसके भाई ने बोला मुडी पंद्रह मिनट तुम लोग तो सौ करोड़ है ना, पंद्रह मिनट के लिए हटा लो फिर हम दिखा देंगे। और उसको एमपी एमएलए कोर्ट ने सबूतों के अभाव में छोड़ दिया। वीडियो आज भी उसका घूम रहा है। उसका भी भाई बैरिस्टर बना जो फिरता है, वो भी इस बात पे मतलब दुखी हो गया कि बताइए मुसलमानों का जीना हराम, उसको आतंकवादी और उग्रवादी इस तरह से बोल दिया गया है। तो कुल मिलाकर यही है, जो नॉन लेफ्ट वाले हैं हमारे भाई लोग, कुछ नहीं कर सकता तो ये दे हाथ में तेल लगा के घुसना जो है बंद करो। हर विषय आपके लिए नहीं है। आप न्यूट्रल भी है ना, तो आप निकाल देखिए कि स्टालिन पे इसी इंटेंसिटी से किया था क्या आपने? नहीं किया होगा। आप लोग जो है कि नहीं नहीं यार, आपको लगता है कि ये जो है ना आपके देह पर कुछ गिर गया है, कुछ पड़ गया, चिपक गया आपसे बिधूड़ी का स्टेटमेंट आके। नहीं चिपका है यार, तुम स्वयं उसको चिपका रहे हो। उसको बंद करो, चुप रहना सीखो और ये समाप्त हो जाएगा। इसका कोई मतलब नहीं है। किसी ने कुछ बोला, उकसाया, बेचारे ने उसका प्रत्युत्तर दिया, हो गई बात, बात खत्म है। उसको अभी नाचने दो, जुबैर नाचेगा, उसकी पूरी गैंग नाचेगी। मुझे लगता है कि रवीश कुमार तो जब तक अभी पाँच बज के बाईस मिनट अब हुआ है, रवीश कुमार तो सात बजे तक आ जाएगा इस पे कि कैसे नई संसद की गरिमा जो है वो गिरा दी गई है। आ चुका है उसका,
कल रात को डाल दिया।
कल रात को ही डाल दिया। बताइए, कल रात को ही रवीश कुमार ने इस पे, वो सोता भी है कि नहीं यार, वो आदमी मतलब गजब का है। खैर, तो मुझे लगता है इतने पे नहीं रुकेगा रवीश। आज दिन भर कुछ और नहीं चला है, आज भी मुझे लगता है कि वो बिधूड़ी के ऊपर कुछ ना कुछ बोलेगा ही, ये ये तय है। तो आप देखिए कि कौन बोल रहा है, क्या बोल रहा है, कितना बोल रहा है, और क्या आपका हर बात पर बोलना आवश्यक है। अगर नहीं है तो चुप रहिए। आपको यह वीडियो कैसा लगा अवश्य बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और हमारी सहायता करना चाहते हैं इन नंबरों के माध्यम से कर सकते हैं।